गुड मॉर्निंग। आज हम पढ़ेंगे कार्बन एवं यौगिक के बारे में, जिसमें कार्बन का जो परमाणु क्रमांक है वो होता है छः और इसमें जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या भी है वो भी होती है छः। यानी कार्बन है वो सी सिक्स एच ट्वेल्व, इसकी जो संरचना है वो होती है, इसका जो परमाणु क्रमांक होता है छः और छः को जब डबल किया तो इसका परमाणु भार आया ट्वेल्व, जिसमें परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या होती है छः और परमाणु भार या द्रव्यमान संख्या है वो हो गई छः, जिसमें प्रोटॉन की संख्या भी छः होती है, न्यूट्रॉन की संख्या भी छः होती है और इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो भी छः होती है। कार्बन के अंतर्गत है वो तीनों का मान जो परमाणु है उसमें तीन कण है मुख्य, उन तीनों कणों का मान है वो सिक्स होता है, जिसमें हम न्यूट्रॉन की संख्या है वो हमें पता है, जिसमें हमने परमाणु है उसके बारे में है वो पढ़ा था, जिसमें हमें अगर न्यूट्रॉन की संख्या अगर हमें ज्ञात करनी हो तो हम परमाणु भार में से है वो प्रोटॉन की संख्या है वो घटा देते हैं, तो न्यूट्रॉन यानी परमाणु भार हो गया ट्वेल्व और माइनस सिक्स है वो कर दिया, तो हमारा जो न्यूट्रॉन की संख्या है वो आ गई सिक्स। प्रोटॉन पी यानी परमाणु क्रमांक या इसे जेड है उससे भी है वो रिप्रेजेंट करते हैं। ए हो गया परमाणु भार। जो कार्बन होता है उसकी संयोजकता है वो चार होती है और जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो होता है टू और फोर, यानी one S two, two S two, two P two. इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, ये सीधा फैक्ट के रूप में है वो याद रखना है। इसके जो बंध कोण है, कार्बन के बंध कोण का मान होता है 109 डिग्री 28 मिनट। कार्बन के ऑक्साइड है उनके बारे में है वो हम जानते हैं कि कार्बन के ऑक्साइड है वो किस प्रकार से है वो होते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड सी ओ को कार्बन मोनोऑक्साइड कहते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड है वो उदासीन होता है। जब कार्बन मोनोऑक्साइड है किसी वस्तु को ऑक्सीजन की कमी में जलाने पर उत्पन्न होता है। कार्बन जो मोनोऑक्साइड है वो ऑक्सीजन की कमी होती है वहाँ पर है ये उत्पन्न होता है। जो श्वास के साथ है वो शरीर में प्रवेश करके हीमोग्लोबिन की ऑटो परिवहन की जो क्षमता है उसको कम कर देता है, जिससे व्यक्ति का दम घुटने से है वो मृत्यु हो जाती है या दम घुटू गैस है वो कहलाती है। कार्बन मोनोऑक्साइड है।
वो दम घोटू गैस है वो कहलाती है। क्यों कहलाती है? क्योंकि अगर बंद कमरे के अंदर अंगीठी जलाकर है वो सो जाए तो इसके अंतर्गत है वो जो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस है वो बनती है कमरे के अंदर, और ही जो जब व्यक्ति है वो श्वास लेता है तो हीमोग्लोबिन के साथ है वो ऑक्सीजन का जो परिवहन है उसको कम कर देती है। इसे दम घुटू गैस है वो कहा जाता है कार्बन मोनोऑक्साइड को। जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ये उदासीन प्रकृति की होती है। अब हम बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड CO2 की। जो CO2 की प्रकृति है वो होती है अम्लीय। जो कोल्ड ड्रिंक के अंतर्गत है वो जो स्वाद आता है वो आता है CO2 का, यानी कोल्ड ड्रिंक्स में है वो भरी जाती है ये ये गैस। इसका ये प्रमुख गुण है। अग्निशामक यंत्र में भी है इसका उपयोग किया जाता है। ग्रीन हाउस गैस है ये होती है सबसे ज़्यादा जो ग्रीन हाउस इफेक्ट उत्पन्न करने वाली जो गैस है वो होती है CO2। जो ठोस CO2 को है वो शुष्क बर्फ़ है वो कहा जाता है। क्वेश्चन सीधा आता है कि शुष्क बर्फ़ किसे कहा जाता है, तो जो ठोस CO2 है उसे शुष्क बर्फ़ कहा जाता है। प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया है उसके अंतर्गत भी है ये जो CO2 है वो उपयोग में ली जाती है। अब हम बात करते हैं जो कार्बन के अपररूप के बारे में। जो कार्बन का जो अपररूप है वो दो टाइप से है वो विभाजित होता है। अपररूप का मतलब यानी कि किसी जो पदार्थ है यानी परमाणु है इसके दो या दो से जब अधिक रूप होते हैं तो उसे अपररूप कहते हैं। वे पदार्थ जिनके भौतिक गुण है वो अलग अलग हो लेकिन रासायनिक गुण है वो समान हो, उन्हें अपररूप है वो कहा जाता है। भौतिक गुण अलग अलग और जो रासायनिक गुण है वो हो समान, तो उसे अपररूप कहा जाता है। या किसी पदार्थ के दो या दो से अधिक जो रूप होते हैं, यानी हम सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं ये कि किसी पदार्थ के दो या दो से अधिक जब रूप होते हैं तो उसे अपररूप है वो कहा जाता है। अब हम बात करेंगे जो कार्बन के जो अपररूप हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक क्रिस्टलीय अपररूप, एक होते हैं अक्रिस्टलीय अपररूप। यानी जो क्रिस्टलीय अपररूप होते हैं उसमें जो कार्बन के जो परमाणु होते हैं उनकी जो संख्या होती है वो निश्चित आकृति में होते हैं, निश्चित ज्यामिति में होती है। लेकिन जो अक्रिस्टलीय जो रूप होते हैं उनमें जो ज्यामिति है वो निश्चित नहीं पाई जाती। जैसे कि कोयला है, काजल है, चारकोल है या कोलतार है, वो होते हैं अक्रिस्टलीय रूप में। और क्रिस्टलीय जो रूप है उसमें आते हैं हीरा, ग्रेफाइट और फुलरीन है, वो आते हैं क्रिस्टलीय अपरूप के अंतर्गत। आज है वो हम कार्बन के क्रिस्टलीय जो अपरूप हैं उनके बारे में है वो पढ़ेंगे। क्वेश्चन है वो फर्स्ट ग्रेड में सीधा क्वेश्चन पूछा गया था, सिंपल क्वेश्चन कि जो कार्बन के जो क्रिस्टलीय जो अपरूप है वो कौन सा है, वो नहीं है। तो उसमें जो ऑप्शन आए थे हीरा, ग्रेफाइट और फुलरीन, और चौथा जो ऑप्शन था वो आया था शायद कोयला, इस टाइप का जो क्वेश्चन है वो आया था, जिसमें जो राइट आंसर है वो हमारा हुआ कि कोयला है वो कार्बन का अक्रिस्टलीय रूप है, क्रिस्टलीय रूप है वो नहीं है। अब हम बात करते हैं जो हीरा है वो प्रकृति के अंदर सबसे जो कठोर पदार्थ है वो होता है हीरा। कार्बन का सबसे शुद्ध रूप है हीरा है। यह प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर है वो कार्य करता है। इसका जो संकरण होता है सीधा फैक्ट के रूप में है वो हमें याद रखना है कि इसका जो संकरण है वो होता है एस पी थ्री या क्यों होता है, क्योंकि इसकी जो ज्यामिति है वो होती है चतुष्फलकीय। इसमें जो बॉन्ड की जो लंबाई है वो होती है एक पॉइंट फाइव चार अंगस्ट्रोम होती है बॉन्ड की लंबाई। ये विद्युत का होता है कुचालक, लेकिन जो ऊष्मा का होता है वो होता है सुचालक। विद्युत का कुचालक, लेकिन जो ऊष्मा है उसका होता है सुचालक। इसका जो गलनांक पॉइंट है, गलनांक बिंदु है, वो होता है तीन हजार आठ सौ तैंतालीस केल्विन। गलनांक बिंदु है हीरे का वो होता है तीन हजार आठ सौ तैंतालीस केल्विन। इसका उपयोग है वो किस किस में यूज किया जाता है, कांच के काटने में, आभूषण में और फोनोग्राम की जो सुई है उसे बनाने में है वो हीरे का है उपयोग किया जाता है। हीरा है वो।